नहीं BJP को तो बिल्कुल नहीं। घर का आदमी खड़ा होगा तो भी BJP को वोट नहीं है।
अच्छा नमस्कार, आप ChaupalView देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ चेतन मुरादाबादी। हम इस वक्त मौजूद हैं तैंतीस VIDHANSABHA क्षेत्र संभल के गांव पड़ता है ये आलमपुर। जी हाँ, यहाँ पर हम किसान भाइयों के साथ हैं और यहाँ पर चौपाल लगी हुई है और हम ये सभी किसान लोग हैं और इनसे बात करेंगे वर्तमान सरकार के बारे में क्या क्या स्थिति है और LAKHIMPUR खीरी पर भी कुछ बातचीत करेंगे। और वर्तमान जो कि जगह जगह किसानों की धरना प्रदर्शन हो रहा है, लगभग दस महीने से किसान धरना दे रहे हैं लेकिन उनकी कोई बात सुनी नहीं जा रही है। आइए हम किसानों से सीधी बात करते हैं कि किसानों के मन में इनको लेकर क्या मन में भरा है। जी, क्या नाम है सर?
विजय सिंह।
जी, ये बताइए कि वर्तमान सरकार को लेकर आपके क्या ख्याल हैं, कैसा चल पा रहा है?
अभी हमारे को किसानों के हित में बढ़िया कार्य नहीं चल रहा वर्तमान सरकार का,
जी, ये बताइए, आपने जो है जो 2017 में जो उत्तर प्रदेश की सरकार बनी थी तो आप मतलब आपने किसको लड़ाया था?
इसलिए
जी,
BJP को।
और इस बार क्या ख्याल है मतलब
इस बार बाईस में जयंत चौधरी को।
बाईस में? जी, मतलब रालोद को लड़ाने के जो है आपको ख्याल है। जी, तो क्या क्या दिक्कत हो रही है वर्तमान सरकार में सर?
वर्तमान सरकार में किसानों के लिए सबसे मेन मुद्दा किसानों का बिजली का बिल।
जी। जी।
नंबर दो हमारा ये
काले कानून इन पर धरना लगा रहा
काले कानूनों पे जो हमारा वो है एन एस पी हमारी लागू की जाए, एन एस पी का मूल्य निर्धारण करके एक ही उसमें किया जाए।
जी। जी।
और जो है हमारे कई समस्या हैं जंगली जानवरों की, खेती किसान के लिए बहुत बड़ी समस्या है, ये सरकार को इस पर सोचना चाहिए।
जी।
तीसरा, रोज़गार के बारे में भी किसानों को या किसानों को या नवा युवकों के लिए कोई रोज़गार के इन लोगों ने वायदे किए, कितने रोज़गार दिए, कोई रोज़गार नहीं मिला। भू भू भूखा मर रहा है किसान।
जी, क्या नाम है सर?
जगदीश सिंह।
जी, आप बताइए, आपको मतलब वर्तमान सरकार को लेकर आपके दिल में क्या ख्याल है, क्या चल रहा है, कैसा आप सबसे ठीक चल पा रहा है?
हाँ ठीक चल रहा है, केवल जो किसानों के हित में कुछ काम जो गलत ले बैठे हैं ये निर्णय, इससे किसान जो बहुत नाराज़ है।
जी। आने वाले मतलब 2022 में क्या देखना चाहते हो, किसको मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हो?
और मुख्यमंत्री तो भाई हम लोग जाट होने के नाते और किसान होने के नाते हम रालोद को ज़्यादा पसंद करते हैं।
जी। जी, ये बताइए आपके मन में क्या है, जैसे कि वर्तमान सरकार भी देखी है आपने और पूर्व सरकारें भी देखी, तो सबसे ज़्यादा किसान के हित में कौन सरकार बेस्ट रही?
किसानों के हित में अगर गन्ने का हिसाब लगाया जाए तो बहुजन समाज पार्टी ने किया सबसे बड़े गन्ने का हमारा वो, लेकिन उन्होंने एक ही उसमें वो कर दिया कि मिला बेच दी बाद में, ये गलत निर्णय था उनका, बाकी सब कुछ सही था।
जी। जी। जी।
ये बताइए, मतलब आपने 2017 में किसको मतलब समर्थन किया था?
इस इसे दिया था योगी सरकार को।
योगी सरकार को। जी, लेकिन इस बार क्यों नाराज़ हैं?
इस, इस बार यूँ नाराज़ है कि हमारे कितने किसान आज तक दोनों मर गए सड़कों पर पड़े पड़े हुए हैं, उसी उसी का जो निर्णय ना कर पाए जाए आज तक।
जी, जैसे कि आपने कहा कि हम जो है रालोद को सपोर्ट करेंगे, इस बार अगर यहाँ से VIDHANSABHA संभल से रालोद से अगर जाट प्रत्याशी आए या कोई भी प्रत्याशी आए, लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी से अगर जाट प्रत्याशी आता है तो आप किसको वोट करेंगे?
तो वही हम इस इस पार्टी को वोट नहीं देंगे अब की।
मतलब चाहे बिरादर से आए फिर भी,
हाँ चाहे बरादर साहब है, इस पार्टी को वोट नहीं देंगे।
मतलब आपका मतलब है कि आप जो है जाति बिरादरी से हटके ही मतलब राजनीति जो है देश की राजनीति देखना चाहते हो।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि इन्होंने जो किसान के हित की कोई बात नहीं सुनी है। हमारे तमाम जो टिकैत साहब और सारे नेता पड़े हैं, मर गए ठंड में पड़े पड़े और गर्मी में, आज तक उन्होंने उनकी सुध न ली।
जी
हम तो उन नेताओं के साथ हैं।
देवेंद्र।
जी, आपके मन में क्या है, क्या होने वाला है 2022 में? और
वो तो वक्त बताए क्या होगा, बहरहाल इस पार्टी से खिलाफ इसने कोई भी किसानों के हित में कोई काम नहीं कर रही सरकार।
किसानों को मतलब हर चार महीने में दो दो हज़ार रुपये दे रही है सरकार।
अरे क्या दे रही है वो?
लॉलीपॉप है।
अगर दो हज़ार रुपये दे रही है तो दस हज़ार रुपये ले भी तो रही है। जहाँ हमारा बिल गन्न तुम्हारे की बिजली का चौदह हज़ार जाता था, आज इक्कीस बाईस हज़ार रुपये कर दिए इसने, है?
जी
लेकिन हमें क्या दिया दो हज़ार रुपये का? क्या है दो हज़ार रुपये?
जी, जैसे 2014 में, 2019 में और 2017 की अगर बात करें तो जाति धर्म पर राजनीति हुई थी, तो क्या आप जो है आने वाले 2022 में जाति धर्म पर वोट करेंगे या रोजगार बेरोजगारी पर?
हमारा जीवन लेकर गया इसी BJP को देते हुए, हमारे पुरखों भी जी BJP को देते निकल गए, लेकिन अब की बार नहीं देंगे।
जी, इतनी नाराज़गी मतलब क्यों भर रखी है?
अरे जब नाराज़गी की बात ही सरकार कर रही है तो फिर नाराज़गी क्यों ना होगी?
जब पाँच साल में गन्ने का एक भी पैसा ना बढ़ाया, इस बार तो बढ़ाया है।
चौदह चौदह दिन कर रहे हैं, लेकिन चौदह महीने में पेमेंट मिल रहा है, बताओ।
क्या होने वाला है 2022 को लेकर आपके मन में क्या है, मतलब
भाजपा का सुपड़ा साहब।
ऐसा क्यों?
बस हर वजह है, वजह कौन सी नहीं है? ये ये बूझो, एक वजह मुझसे आप ये बूझो, वजह कौन सी नहीं है सुपड़ा साहब नहीं होगा।
जी
आप LAKHIMPUR खीरी कांड को लो, क्या करना चाहिए इस पार्टी को?
जी
जैसे जो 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 हुआ, मतलब किसानों को अपनी गाड़ी से कुचल रहे हैं वे।
सर आम किसानों को गोली चल रही है
उनका गृह राज्य मंत्री सत्ता में बैठा हुआ है, सबसे पहले उसको बर्खास्त करना चाहिए। आज भी वो वहाँ बैठा हुआ है।
जी
उस उसका लड़का है आशीष मिश्रा,
भाई उसके।
जी
उसे कहीं कोई भी हो, कोई भी हो, बक, जेल भेज दिया उसे, फिर भी मतलब प्रशासन ने लिया है रिमांड पे, वकील उसके साथ बैठे हुए हैं। क्या बूझ लें देंगे उससे वे?
बिल्कुल बिल्कुल।
कुछ बूझ लें देंगे उससे?
जी,
तो ये तो सरकार ऐसी निकम्मी सरकार हो गई है। हमने इसे बहुत सपोर्ट करा, आज तक आज तक करते आए हैं, लेकिन इसमें तानाशाही चल रही है सरकार में। वरुण गांधी हैं, उन्होंने किसानों के हित की बात करी, उन्हें निकाल के बाहर फेंक दिया कि जाओ तुम्हारी कोई जगह नहीं है।
जी। जी।
जो इस पार्टी में इनको कोई विरोध करने के लिए किसानों के या किसी समस्या के कोई कोई कहने के लिए तैयार है तो उसे एकदम बाहर फेंक देते हैं ये लोग।
जी।
ये तानाशाही सरकार हो गई, बहुत बड़ी वाली।
तो इस बार आप किसको देखना चाहते हो मुख्यमंत्री के रूप में, कौन चेहरा अच्छा रहेगा?
भाई मुख्यमंत्री तो कुल मिला के मैं आपको बताऊं, हमारे मन में तो जयंत चौधरी को ही है।
जी सर, क्या नाम है?
सोनू चौधरी।
जी, ये बताइए आपके मन में क्या है, कौन मुख्यमंत्री का चेहरा बढ़िया रहेगा?
जयंत चौधरी।
जी, क्या कारण है रहेगा कि जयंत चौधरी जी को ही आप क्यों चाह रहे हैं?
एक तो बिरादरीवाद है, हमारी जाति के हैं, ऊपर से किसान नेता है, वो किसानों के नेता हैं।
जी, मतलब आप जो है तो ऐसा तो नहीं है कहीं के जो अगर अगर जातिवाद की बात कर रहे हैं तो अगर BJP किसी जाट प्रत्याशी को उतारता है तो उन्हें वोट दे दें?
नहीं, BJP को तो बिल्कुल नहीं, घर का आदमी खड़ा होगा तो भी BJP को वोट नहीं है।
अच्छा जी, इतना मतलब वो
बिल्कुल।
क्या क्या कमियां रही वर्तमान सरकार में सर?
ये वही किसानों के हित में, मतलब बिल्कुल हर बार हिंदू हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम, विकास का कोई नाम नहीं, केवल धर्म जाति के नाम पे राजनीति करना और क्या।
इन्होंने तो बहुत सारे कहते हैं कि हमने बहुत सारे काम करे हैं, जैसे धारा 370 हटा दी और राम मंदिर के अभी काम चल रहा है और
धारा तीन सौ सत्तर हटी हुई है, हट हटी हटी हुई है, वहाँ देखो ना जाके क्या हो रहा है।
धारा तीन सौ सत्तर से हमें क्या फ़ायदा है, किसानों को क्या फ़ायदा है,
रोज अरे रोज
किसानों को क्या फ़ायदा है धारा तीन सौ सत्तर से?
जी।
आतंकवादी हमला हो रहे हैं। धारा तीन सौ सत्तर हटी हुई है, रोज आतंकवादी हमला हो रहे हैं। आप न्यूज़ पे देख नहीं रहे हैं क्या आप?
जी, नहीं सरकार का कहना है कि हमने धारा सन तीन सौ सत्तर हटा दी, किस पे?
हैं? सुनो सुनो सुनो, उस उससे अलग चीन ने भी वहाँ पे कब्जा कर रखा है, लेकिन मोदी जी चश्मा लगाए बैठे हैं, कुछ कहने के लिए तैयार नहीं कहीं से कहीं तक बिल्कुल भी।
जी। जी।
कह रहे हैं मैं देश नहीं झुकने दूंगा, देश नहीं बिकने दूंगा। अब वो कुछ छोड़ने के नहीं है। अब अब उस, अब उसका दूसरा नारा मैं बना रहा हूँ, मैं देश में कुछ रहने नहीं दूंगा, कुछ छोड़ूंगा नहीं कहीं से कहीं तक, सब कुछ बेच दूंगा।
जी।
मेरे बाप की संपत्ति है, मोदी के बाप की संपत्ति है ये।
जी। सर राम मंदिर को लेकर क्या ख्याल है आपके? राम मंदिर जैसे सरकार बना रही है।
राम मंदिर सही है, बनना भी चाहिए, राम मंदिर बना रही है तो इसको इस मुद्दे से तो कोई मतलब है ही नहीं राजनीति का।
जी।
हाँ।
क्योंकि इस पर ही तो भारतीय जनता पार्टी की मतलब कहीं ना कहीं पूरी राजनीति राम मंदिर पर ही टिकी थी।
तो रा, राजनीति टिकी थी, रा, राम मंदिर बन गया, राजनीति खत्म हो गई BJP की। अब किस मुद्दे पर लड़ेगी BJP? राम मंदिर तो बना दिया, अब राजनीति के लिए कोई मुद्दा ही नहीं उनके पास।